इसका मतलब ये कि जीवात्मा को आनंद मिला नहीं अभी। नहीं। जीवात्मा तो यही बार बार कह रही है, सुखम में भूयात, दुखम में माँ भूत। हम सुख चाहते हैं, आनंद चाहते हैं, दुख नहीं चाहते। जब आप लोगों का जन्म हुआ, माँ के पेट से गिरे तो पैदा होते समय आपको कष्ट हुआ दबाव में। तो आपने क्या किया? पैदा होते ही आप रोए। इस रोने का मतलब क्या? कि हमको दुख नहीं चाहिए। ये क्या? प्रथम ग्रासे मक्षिका पाता, अभी पृथ्वी पर पैर गिरा है। हम आए हैं कि इतना दुख। वो तुरंत का पैदा हुआ बच्चा पुकार रहा है, हमको आनंद चाहिए, हमको आनंद चाहिए, दुख नहीं चाहिए। तब से लेकर मृत्यु पर्यंत आप यही चिल्ला रहे हैं, आनंद चाहिए आनंद चाहिए। अब आनंद कहाँ है, कैसे मिलेगा? ये दो प्रश्न आप नहीं समझ सके इसका उत्तर। अनंत जन्म बीत गए। तैत्तिरीय उपनिषद का एक मंत्र है, यद वै सुकृतम रसो वै सह रसग्वम हेवायम लब्ध्वा नंदी भवति। कः प्राण्यात को हेवान्यात कः प्राण्यात यदेश आकाश आनंदो न स्यात्, एष एवानंद याति। ये तैत्तिरीय उपनिषद के दूसरी बल्ली का सातवां मंत्र है। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये मंत्र। इसका भावार्थ है कि भगवान आनंद स्वरूप है। भगवान में आनंद है, ऐसा नहीं। भगवान ही आनंद स्वरूप है और उसको प्राप्त करके ही यह आनंदमय हो सकता है।
वह कौन है जिसको प्राप्त करके यह आनंदमय हो सकता है? और यह कौन है जो आनंदमय हो सकता है? तो वो के अनंत नाम है। उसी में से एक नाम है रस। देखो, वेद में कहा गया, रसो वही सह। ऐसा नहीं कहा गया रसो वही तस्मिन, अर्थात उसमें रस है, ऐसा नहीं, वही रस है। आप लोग रसगुल्ला खाते हैं? हाँ, उसमें दो चीज़ें होती हैं, एक रस, एक गुल्ला। वो गुल्ला जो होता है छेने का, वो अलग वस्तु है, और जो रस है चीनी का, वो अलग है। तो रस में जब गुल्ला डूब गया तो उसका नाम रसगुल्ला हो गया। तो रसगुल्ला में रस व्याप्त है। ऐसा नहीं है भगवान के यहाँ कि भगवान में आनंद व्याप्त है, ऐसा नहीं। आनंद ही भगवान है, भगवान ही आनंद है, ऐसा है। तो वो हो जिसको ब्रह्म कहते हैं, परमात्मा कहते हैं, भगवान कहते हैं, राम कृष्ण अनंत नाम है, वो आनंद है। उसको जो प्राप्त कर ले तो यह माने जीवात्मा आनंदमय हो जाए। इसका मतलब ये कि जीवात्मा को आनंद मिला नहीं अभी, नहीं, जीवात्मा तो यही बार बार कह रही है, सुखम में भूयात दुखम में मां भूत। हम सुख चाहते हैं, आनंद चाहते हैं, दुख नहीं चाहते। जब आप लोगों का जन्म हुआ, मां के पेट से गिरे, तो पैदा होते समय आपको कष्ट हुआ दबाव में, तो आपने क्या किया? पैदा होते ही आप रोए। इस रोने का मतलब क्या? कि हमको दुख नहीं चाहिए। ये क्या प्रथम ग्रासे मक्षिका पाता, अभी पृथ्वी पर पैर गिरा है, हम आए हैं कि इतना दुख। वो तुरंत का पैदा हुआ बच्चा पुकार रहा है, हमको आनंद चाहिए, हमको आनंद चाहिए, दुख नहीं चाहिए। तब से लेकर मृत्यु पर्यंत आप यही चिल्ला रहे हैं, आनंद चाहिए, आनंद चाहिए। अब आनंद कहां है, कैसे मिलेगा? ये दो प्रश्न आप नहीं समझ सके इसका उत्तर। अनंत जन्म बीत गए। या समझे भी तो प्रैक्टिकल पालन नहीं किया। आपने या तो ये माना नहीं कि वो आनंद है। आप तो इसमें आनंद ढूंढ रहे हैं ना, माया में, माइक जगत में, ये इंद्रियों के विषयों में। ये इंद्रियाँ आपकी प्राकृत है, माइक है, और ये संसार भी माइक है, पंच महाभूत का। तो इंद्रियों का विषय संसार है, क्योंकि दोनों पंच महाभूत से बने हैं, माया से बने हैं। लेकिन तुम तो अपना आनंद चाहते हो। अपना माने मैं का, मैं माने आत्मा। तो आत्मा परमात्मा का अंश है तो आत्मा का आनंद परमात्मा से मिलेगा, और शरीर माया का अंश है तो ये संसार से शरीर का विषय मिलेगा। अब आप आत्मा का आनंद तो चाहते हैं और देते हैं उसको पंच महाभूत के संसार का विषय। ये तो उल्टी बात है। अरे देखो, पंच महाभूत के एरिया में ही देखिए आप, ये शरीर पंच महाभूत का बना है। हाँ। अब देखिए, आँख पंच महाभूत की, हाँ, कान ये भी पंच महाभूत का, नासिका, हाँ, ये भी पंच महाभूत की। लेकिन आँख से आप सुन नहीं सकते, दोनों पंच महाभूत के हैं। कान से आप देख नहीं सकते, यानी आँख का विषय कान से नहीं हल हो सकता। तो जब पंच महाभूत के क्षेत्र में ही एक इंद्रिय का विषय दूसरी इंद्रिय से ग्रहण नहीं हो सकता, तो आत्मा का विषय परमानंद संसार से कैसे मिलेगा? यत पृथिव्याम व्रीहिजवम हिरण्यम पशव स्त्रिया नाल में कस्य पर्याप्तम। अगर अनंत कोटि ब्रह्मांड किसी को दे दिया जाए, उसके नाम लिख दिया जाए, तो भी आनंद नहीं मिलेगा और सब कुछ मिलेगा। आनंद आत्मा का विषय है, वो संसार से कैसे मिलेगा? आत्मा स्पिरिचुअल है, संसार मटेरियल है, वो सब्जेक्ट ही नहीं उसका।
कुछ लोग या आम लोग सोचते हैं, इतना बड़ा संसार मिल जाए तो आनंद मिल जाए। हमारे पास दस लाख है, दस करोड़ हो जाए तो आनंद मिल जाए, दस अरब हो जाए। अरे, संपूर्ण विश्व मिलने पर तो आनंद मिलता नहीं। स्वर्ग का सम्राट इंद्र आनंद के लिए रो रहा है। जहाँ बड़े बड़े धर्म कर्म यज्ञादिक करके लोग स्वर्ग जाते हैं, वहाँ की पब्लिक बनने के लिए उसका सम्राट स्वर्ग का इंद्र, वो भी दुखी है। सुरपति भी ब्रह्मा का पद चाहता है, अशांत है, दुखी है। वहाँ भी काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, ईर्ष्या है, द्वेष है, सब बीमारियाँ। तो यह जीवात्मा जो परमात्मा का अंश है, वह परमात्मा रूपी आनंद को प्राप्त करके ही आनंदमय हो सकता है। उस ब्रह्म को प्राप्त करके, चाहे कहो उस आनंद को, आनंद सिंधु को, अनंत आनंद को, अनलिमिटेड हैप्पीनेस को, स्पिरिचुअल आनंद को पाकर ही यह आनंदमय हो सकता है। आनंदो ब्रह्मेति बीजानात आनंदात देव खल्विमानि भूतानि जायन्ते आनंदेन जातानि जीवंती आनंदम प्रयंत विषम विशंति। आनंद ही ब्रह्म है, आनंद से ही सब विश्व उत्पन्न हुआ, आनंद में ही लय होगा। वह कौन है? वह आनंद है, वह रस है, उसके अनंत नाम है। उसको पा करके ही यह जीवात्मा आनंदमय होगा। हर अंश अंशी को प्राप्त करके पूर्ण होता है और हर अंश का अंशी से स्वभावतः प्रेम होता है। देखो, एक मिट्टी का ढेला है, एक किसका अंश है? पृथ्वी का। तो इसका प्यार पृथ्वी से नेचुरल है। कहा? आ, ये तो दूर है पृथ्वी से। नहीं, हाथ ने पकड़ रखा है, इसलिए पृथ्वी से दूर है। आप पकड़ना छोड़ दीजिए, पृथ्वी से मिल गया। इसी प्रकार प्रत्येक अंश अपने अंशी से नेचुरल आकृष्ट होता है। इसीलिए अनंत कोटि ब्रह्मांड के ब्रह्मा से लेकर चींटी तक सब केवल अपने अंशी को चाहता है। आनंद आनंद। किसी ने सिखाया?
आपके बाप ने, माँ ने, किसी ने सिखाया कि बेटा आनंद चाहना, दुख नहीं चाहना कभी। ये लेक्चर दिया किसी ने? जी सबको नेचुरल ज्ञान है, आनंद चाहिए आनंद चाहिए। अब वो गलत एरिया में आनंद ढूंढ रहा है, यह भी उसी आनंद का अंश है, संसार भी, इसलिए आभास मिलता है आपको संसार में आनंद का। मां से, बाप से, बेटे से, स्त्री से, पति से, रसगुल्ला से, तमाम सामान जो संसार में है, इससे आपको आनंद मिलता है थोड़ा थोड़ा। वो आनंद नहीं है, लेकिन उसका आभास है। उसी धोखे में हम सब लोग पड़े हुए हैं। तो वेद कहता है नहीं, यहां आनंद नहीं है, वो आनंद है। और उसके दो रूप हैं। क्या? द्वेवाव ब्रह्मणो रूपे मूर्तंच मूर्तंच। वेद कहता है ब्रह्म के दो रूप हैं, एक निराकार ब्रह्म, एक साकार ब्रह्म। साधारण भाषा में समझिए, एक ब्रह्म ऐसा है जिसका कोई रूप नहीं, नाम नहीं, गुण नहीं, लीला नहीं, धाम नहीं, सर्वव्यापक है, ज्योतिष स्वरूप है। और एक ब्रह्म सगुण साकार है, उसका नाम है, रूप है, गुण है, लीला है, धाम है, उसके उपासक है। ऐसा दूसरा ब्रह्म श्री कृष्ण। तो इसका मतलब यह हुआ कि निराकार ब्रह्म या साकार ब्रह्म को प्राप्त करके ही जीव आनंदमय हो सकता है। ये कंक्लूजन। अब पता लगाओ कि निराकार ब्रह्म या साकार ब्रह्म के पाने का साधन क्या है। बस एक प्रश्न रह गया, एक प्रश्न तो हल हो गया कि आनंद कहां है, हमारी समझ में आ गया, लेकिन वो कैसे मिलेगा यह भी तो समझना है। तो श्री कृष्ण से ही पूछो, भगवान से ही पूछना चाहिए। तो उद्धव ने पूछा भगवान से कि महाराज, वेद वाणी तो लोग समझ नहीं सकते, अरे हम भी नहीं समझते तो लोग क्या समझेंगे। तब आप हमारे सामने सीधे सीधे बताइए कि वेद में आपको पाने का क्या साधन बताया गया है। तो भगवान ने कहा, योगास्त्रयो मया प्रोक्ता। तीन योग मैंने बताए हैं वेद में। नृणाम श्रेयो विधित्सया। मनुष्यों के कल्याण के लिए तीन मार्ग, ज्ञानं कर्म च भक्तिश्च नोपायो न्योस्त कुत्रचित, और कोई उपाय नहीं। और जो उपाय कोई कहीं लिखे या बोले या बतावे तो वह इसी के अंतर्गत है। जैसे किसी ने कह दिया कि उसका शरीर इस समय मसूरी में है तो फिर इसका मतलब शरीर और उसकी आँख, नाक, कान, मुँह, हाथ, पैर सब मसूरी में है। तो ये कर्म, ज्ञान, भक्ति, ये तीन बताए। ग्यारहवें स्कंद के बीसवें अध्याय का छठवां श्लोक है भागवत का। उद्धव से कहा, देखो उद्धव, मेरी वेद वाणी जो है, वेदा ब्रह्मात्म विषया, त्रिकांड, तीन कांड है वेद में, कर्म, ज्ञान, भक्ति, उपासना। त्रिकाण्ड विषया अमी, लेकिन अनन्त पारं गम्भीरं दुर्विगाह्यम् समुद्रवत्। कोई नहीं जान सकता वेद को पढ़ करके उसका असली सेंस, क्योंकि शब्दार्थ कुछ और है और भावार्थ कुछ और है, इसलिए वेद का अर्थ कोई नहीं समझ सकता। अरे ब्रह्मा जिसके मुख से प्रथम वेद का प्राकट्य हुआ वो भी नहीं समझ सका। तेने ब्रह्म हृदय आदि कबे मुह्यंत जत सूरया। जब भगवान ने अपनी योग माया की पावर से शक्तिपात किया ब्रह्मा के हृदय में, तब उसको ज्ञान हुआ, ये वेद का अर्थ है। तो ग्यारहवें स्कंद के इक्कीसवें अध्याय का बयालीसवां श्लोक है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है सारी भागवत में। भगवान ने उद्धव से कहा, उद्धव सुनो, अंतिम निर्णय, किम विधत्ते किमाचष्टे किमनूद्य विकल्पयेत इत्यस्या हृदयम लोके नान्यो मद्वेद कश्चन माम विधत्ते विधत्ते माम विकल्प्यापोह्यते त्वहम। ये तीन लाइन में उद्धव, क्या कर्म है, क्या ज्ञान है, क्या उपासना है, इसको मेरे सिवा कोई नहीं जानता। नान्यो मत वेद कश्चन, मेरे अतिरिक्त और कोई नहीं जानता। हाँ, मैं जिसको बता दूँ, वो गधा भी जान जाए, जिसको पावर दे दूँ, ऐसे नहीं जान सकता। अच्छा महाराज तो आप हमको हमको तो बताइए, <laughs> वो क्या है? उन्होंने कहा कुछ नहीं। माम विधत्ते भिधत्ते माम। माम विधत्ते माने मेरे लिए जो कर्म किया जाए उसका नाम कर्मयोग। और भिधत्ते माम, और जो मेरी भक्ति करे, मेरे ही शरणागत हो, अनन्य, देवी देवताओं के चक्कर में न पड़े, वो भक्ति है। और जो मेरे ही निराकार स्वरूप का चिंतन करके और प्राप्त करे, वो ज्ञान है। और जितना लिखा है वो सब भूल जाओ। इंद्र के लिए, गरुड़ के लिए, पुराण के, इसके लिए, ये सूर्य के लिए, ये अनेक देवी देवता हमारे संसार में प्रचलित है, शास्त्रों में, वेदों में है। यज्ञ में आहुति दी जाती है उनको। भगवान कहते हैं वो सब भूल जाओ, केवल मेरे लिए कर्म, मेरे लिए ज्ञान, मेरे लिए भक्ति, बस मोटी अकल में। जो कर्म मेरे लिए ना हो वो निंदनीय, उसका फल माइक चौरासी लाख में घूमेगा। जो ज्ञान मेरे लिए ना हो उस ज्ञान से ज्ञानाभिमान होगा और चौरासी लाख में घूमेगा। जो भक्ति मेरे लिए न हो वो चाहे सुर के लिए हो, चाहे असुर के लिए हो, चाहे मनुष्य के लिए हो, चौरासी लाख में घूमेगा। हम्म ठीक। तो भक्ति करना ही हमारा एकमात्र लक्ष्य है। वो भक्ति कर्म में मिल जाए तो उसको कर्म योग कहते हैं, उसका कल्याण हो जाएगा। भक्ति से कल्याण होगा, कर्म से नहीं। और जो भक्ति ज्ञान में मिल जाए तो ज्ञान योग हो गया, उससे भी कल्याण हो जाएगा, भक्ति से होगा। और जो केवल भक्ति करे, ठीक है, तो कल्याण होगा ही, भगवत प्राप्ति होगी, माया निवृत्ति होगी, परमानंद प्राप्ति होगी, त्रिगुण, त्रिकर्म, त्रिदोष, पंचक्लेश, पंचकोश, सबका अत्यंत अभाव होगा। भक्ति करना है। अच्छा अच्छा अच्छा।